तो अगर आपकी स्टोरी पर व्यूज नहीं आ रहे हैं, इंगेज नहीं कर रहे हैं लोग आपकी स्टोरी से तो आप इस वीडियो को एंट तक देखो, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी स्टोरी पर व्यूज बढ़ा सकते हो, क्या-क्या गलतिया हैं ज जिसकी वज़े से लोग आपकी स्टोरी से इंगेज नहीं कर रहे हैं या फिर क्या बेस्ट टाइम है आपकी स्टोरी को पोस्ट करने का जिससे आपको जादा से जादा रीच मिले जादा इंगेजमेंट हो ठीक है तो वीडियो को इंद दद देखो चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़े नहीं कर दो अब कर दोड़ कर दोड़ां के तुक्ति आपको सब्सक्राइब कर दोड़ी चाहिए इस दोड़े जाओ यह यह तो आपके तक यहां पर टेस्टिंग कर रहे हैं आप आला गलग ताइप की स्टोरी जालो इन टीन गंटे के इंटे दालें आपके अप आपने स्टोरीज डाल दी आप ये काम एक हफ्ते दो हफ्ते तक करोगे और उसके बाद आप इस चीज को मेजर करते हैं कि आपकी कौन सी स्टोरी अच्छा परफॉर्म कर रही है कहां पर लोग ज्यादा इंगेज कर रहे हैं तिक आप अलगलग टाइप पी शोरीज लगाओ लोगों से चीजे पूछो ठीक है ये साही काम करो अलगला टाइप इस डालो उससे आपको पता चलेगा एक दो हक्ते में आपको मालूम चल जाएगा आपके अनलेटिक्स से किस चीज पर ज्यादा व्यूज आ रहे हैं कहां पर लोग इंगेज कर रहे हैं और किस टाइम में कॉसा टाइम स्लोट आपके लिए बैतर है या सूबहला टाइम स्लोट बैतर है रात में आपको अच्छे लोग व्यूज दे रहे हैं और तो आपको यह चीज करने यह गलती मत करना कि साइठ स्टोरी एक साट डाल बहुत है कि आपको मालूम चल जाएगा कि आपके लिए करेगी चलते हम अपनी अगली टिप के उपर तो दूसरी गल्थी क्या होती है कि आप स्टोरी को इन तरह नहीं लेते हो स्टोरी का मतलब क्या होता है कहानी तो आपको भी वहाँ पर अपना आपके जो प्रविए उनको एक कहानी सुनानी है तो अब आप एक डायक डाप लेगा लिए खरीद लो आप करना क्या है आपको उनको एक जर्नी की तुरू लेकर जाना है यानि आप उनको पहली स्टोरी बताओ कि क्या आपको दिक्कते होती है खुद से सफाई करने में या फिर ज्यादा कुछ यान जो लोगों के पैन पॉइंट्स है उन पैन पॉइंट्स को आप स्टोरी में लगाओ उसके बाद अगली स्टोरी आप लगाओ कि अगर आपको कोई सॉल जो ब्रोडक्त था वह आपने दिखा दिया कि यह प्रोडक्त आप इसको ख़ईदोगे तो जो भी आप तकलीफे हैं वह चली जाएगी आपने एक बंदे के साथ कनेक्शन माया आपकी स्टोरी में तो आप भी अपनी स्टोरी में ये चीज करने की कोशिश करो एकडम शुर स्टोरी में बताओ कि ये स्टोरी में कुछ इस तरह से हैं यानि कि एक जरनी हो यानि कि उनको भी एक लगे कि भाई ये स्टोरी है तो आप स्टोरी का इस्तमाल स्टोरी की तरह करोगे तो लोग आपकी स्टोरी के साथ इंगेज करेंगी शुरू करते हैं हम अपनी अगली तिप को विजुटी तो हमें कर दिया चलते हमारी अगली टिप के उपर तीसरी चीज कि भाई देखो क्या होता नहीं कि ज्यादा तरटाइम लोगों का वॉइस आ नहीं होता है प्लस उसके साथ टेक्स को भी यूज करना है ताकि अगर किसी बंदे का वीडियो ऑन नहीं है तो आपकी टेक्स को पढ़े और उसको मालूम चल जाए कि यह क्या बाते चल रही है यहां पर अगर उसके काम कियोगी तो हो सकता है वह आपसे इंगेज कर जाए उसी बत तो आप क्या करना है आपको टेक्स को भी लगाना है कि शर्ष टकी से प्यलिगर देखनें अच्छी लगए तो अगर आपको इज घ्कना है आपको स्टोरि सकते हैं बए पर बहुत सारी आईडियास टीक है इस्टेगरम पर बहुत सारे अक्राउंस निया फिर यूटूब पर भी डाल सकते हो स्टूरी आइडिया तो वह आपको बता देंगे कि किस तरह से आप सुन्दर सुन्दर लगा सकते हो तो आप यह काम कर सकते हो और उसके बाद आपको करना किया कि भाई तो जो भी आप स्ट चौती चीज कि आपकी स्टोरी में CTA ही नहीं होता है कुछ बहुत सारी एकाउट की मैं स्टोरी में देखा है कि वहाँ पर call to action होता ही नहीं है अगर बंदे में स्टोरी देख बिली तो क्या करेगा उसको क्या करना चाहिए आपको बताना पड़ेगा जैसे मैं इस वीडियो की शुरू में मैंने बताया कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को एंड तक देखना ये एक तरीके से मैं call to action दे रहा हूँ आप भी पता चाहिए थी की लोगों को मालूअना चाहिए कि स्टोरी के साथ उनको करना क्या है उनको reply करना है या फिर उनको फोई पर ख्री ऊंड बना के लिए टिके करना क्या स्ट आप डहां को क्रूछ एक्ष्ट को इस जीते आपका के को सुरुघू की यह करशनुन में ये करने को तो चांस होते हैं कि वह उस चीज को करेंगे और अगर आप बताई नहीं दो अगर आपको वही पुराना एक्जामपल लेते हैं अगर मैंने वह चीज बेचनी है अगर मैंने उस चीज का सब्सक्राइब एको नहीं और प्वाग अपने और सब्सक्राइब लोगों से कहो कि वह आपके हैं और सीज अच्छाए करेंगे आप लोगों से कुछो को सिनक जवाब दो इस तरह से आप लोगों से इंगेज कर सकते हो अब देखो स्टोरी में क्या होता है कि जब आप पोल सकते हो तो तो वह इस्तेमाल करने बड़ा अच्छा रखता था अब फोल पे रप्लाइ करना तो आप देखो आपनी सोली में एसक तो आप पूल लगाओ ज़निवीन पूल लगाओ आपके आपकी निश्च से वह रिलेट करता हो ऐसे कुछ भी पूल नहीं तो आप अपना पूल लगाओ पूसर करो तिक है अच्छे स्टीकर्स यूज करो इससे क्या होता है तो आपके अच्छा लगते प्रोफाइल और वीडियो देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार और तैंक यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो